हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, मैं साक्षी वर्मा आज आपके लिए लेकर आई हूँ फलहारी व्रत वाली दही पापड़ी चाट बनाने की रेसिपी। तो दोस्तों, यह खाने में कुछ अलग सी लगती है, बड़ा ही अच्छा टेस्ट होता है इसका। तो मैं आज आपको इसे बनाने का बहुत ही आसान सा तरीका बताऊँगी। तो चलिए अब हम इसको बनाना शुरू कर देते हैं और देख लेते हैं हमें किन किन सामानों की ज़रूरत पड़ने वाली है। तो मैंने यहाँ पे जो सामान लिया है देखते हैं। तो पहले देखते हैं हमें दही पापड़ी चाट बनानी है। तो एक कटोरी मैंने लिया है कूटू का आटा और तीन मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू लिए हैं और यहाँ पे हम ले रहे हैं सेंधा नमक जो व्रत में खाया जाता है। और अब देख लेते हैं चाट के लिए हमें क्या चाहिए होगा। तो यहाँ पे हम ले रहे हैं काली मिर्च जो कि कुटी हुई है, दरदरी है। हमें इनका पाउडर नहीं लेना है, काली मिर्च पाउडर। तो छोटे छोटे आलू कट किए हुए हैं यहाँ पे और थोड़ा सा अनार लिया है और एक कटोरी ली है यहाँ पर दही। तो चलिए इसको बनाना शुरू कर देते हैं हम। तो एक बर्तन लेते हैं और उसमें आलूओं को कर लेते हैं मैश। तो सारे आलूओं को मैश करने के बाद अब इसमें हम डालते हैं कूटू का आटा। तो मैं सारा आटा इसमें डाल रही हूँ कूटू का और अब हमें इसको बिना पानी डाले ही मिक्स करना है अच्छे तरीके से। तो जब ये मिक्स हो जाएगा तो हम इसमें डालेंगे नमक व्रत वाला। तो नमक को चारों तरफ़ फैलाते हुए हम डाल देंगे और नमक को डालने के बाद हम इसे फिर से मिक्स करेंगे। और आप ध्यान रखिएगा, जब हम इसको मिक्स करेंगे तो हमें इसमें पानी का यूज़ नहीं करना है, हम बाद में पानी का यूज़ करेंगे। तो लीजिए, ये मिक्स हो गया है और अब हम ले रहे हैं पानी। तो हमें पानी का यूज़ ज़्यादा नहीं करना है क्योंकि हमें टाइट सा डो तैयार करना है। उसको हमने हाथ से गूंद लिया है अच्छे से। तो देखिए, हमने यहाँ पे डो तैयार कर दिया है और अब हम हाथों पर लगा लेते हैं ऑयल। और ऑयल को लगाने के बाद इसमें से थोड़ा सा आटा लेंगे, बहुत ही थोड़ा सा, और दोनों हाथों के बीच में रखकर हम इसे राउंड करते हुए एक छोटी सी बॉल तैयार करनी है। इस तरीके की छोटी सी होनी चाहिए बिल्कुल। तो हम सारी बॉल्स बनाकर तैयार कर लेते हैं छोटी छोटी। और चलिए अब हमें इनको डीप फ्राई करना है, लेकिन थोड़ा सा अलग तरीके से। तो हम लेंगे एक बॉल और उसको उंगलियों के बीच में रखकर अंगूठे से हल्का सा दबा देंगे और छोड़ देंगे ऑयल में। तो ऐसे ही हम बाकी की बॉल्स को लेंगे और उंगलियों के बीच में रखकर उसको अंगूठे से हल्का सा दबाना है, ज़्यादा नहीं दबाना है। तो जब हम हल्का सा दबाएँगे तो छोटी छोटी पापड़ी बनकर तैयार हो जाएँगी बॉल्स की ऐसी। तो मैंने यहाँ पे बॉल्स को डाल दिया है, एक बार में आधी ही आ पाई है। तो पहले हम इन्हीं को डीप फ्राई कर लेते हैं।
और उनको गोल्डन सा करेंगे पहले तो बीच में हम चलाते रहेंगे ताकि ये जले ना, लगे ना। तो मैं इनको चला रही हूँ लगातार। तो देखिएगा ये बड़ी अच्छी फ्राई हो गई हैं। और फ्राई करने के बाद अब हम इन्हें इसमें से बाहर निकाल लेते हैं। तो मैंने इनको बाहर निकाल लिया है इसमें से। और जो हमारी बाकी की बची हुई बॉल्स थी, उनको भी हम इसी तरीके से फ्राई कर लेते हैं। तो जो बाकी की बची हुई बॉल्स थी, वो भी सारी आ गई हैं इसमें और फ्राई भी हो गई हैं। तो चलिए अब हम इन्हें निकाल लेते हैं। तो सारी पापड़ी हमने इसमें से निकाल ली है। तो चलिए अब हम चाट बनाना शुरू कर देते हैं और इनको फैला लेते हैं एक प्लेट में। तो मैंने सारी पापड़ी एक प्लेट में फैला ली है और इन पर हम सबसे पहले आलू डालेंगे जो उबले हुए थे छोटे छोटे कट किए हुए थे, उनको तो मैंने डाल दिया है और उसके बाद हम इस पर डालेंगे दही। आप चाहें तो ज़्यादा दही का भी यूज़ कर सकते हैं, मैंने तो कम दही का यूज़ किया है। और दही को डालने के बाद अब हम इस पर डाल रहे हैं अनार। तो चारों तरफ़ फैलाते हुए इस पर हम अनार डाल देंगे। तो अनार डालने के बाद अब बारी आती है काली मिर्च की, जो कुटी हुई थी। अगर आपको काली मिर्च पसंद ना हो तो आप ना डालिएगा, लेकिन काली मिर्च डालकर ये और ज़्यादा टेस्टी हो जाती है। तो मैंने काली मिर्च भी इसके ऊपर डाल दी है। और अब हम बहुत ही हल्का सा इसके ऊपर नमक डाल लेंगे। बहुत ही हल्का सा डालना है, ज़्यादा ना डालिएगा। तो लीजिए दोस्तों, यहाँ पे हमारी फलहारी व्रत वाली दही पापड़ी चाट बनकर तैयार हो गई है, जो एकदम अलग सी लगती है खाने में, बहुत अच्छा टेस्ट आता है इसका दोस्तों। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा दोस्तों। तो चलिए मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तो तब तक के लिए बाय दोस्तों।